नमस्ते, स्वागत है आपका Jhuma's Rasoi में। आज की रेसिपी में हम सीखेंगे कि बिना steamer के आप घर में वेज मोमो कैसे बना सकते हैं। इस वीडियो में मैंने momo chutney की रेसिपी भी इंक्लूड की है। मोमो की Stuffing के लिए कटे हुए Cabbage, प्याज, गाजर, अदरक, लहसुन और मिर्ची लेंगे। पहले हम Dough से स्टार्ट करेंगे। इसके लिए हम 1 cup Maida डालेंगे, उसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। मोइनी के लिए हम इसमें डाल देंगे 2 टेबलस्पून तेल। Refine oil डाल रहे हैं हम इसमें, आप भी Refine oil डालिएगा तब अच्छा टेस्ट आएगा। और फिर इसको नॉर्मल Dough की तरह हम अच्छे से गोंद लेंगे। इस नॉर्मल Dough को हम करीब 15 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। अब इस Dough से हम छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे। इसी बॉल्स को बेल के हम इसमें फिलिंग देके इसका मोमो बनाएंगे। अब फिलिंग बनाते हैं यानी Stuffing. हम 1 टेबलस्पून तेल डालेंगे और उसको हीट करेंगे। उसके बाद इसमें अदरक, लहसुन और मिर्ची डाल के इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। थोड़ी देर फ्राई कर लेने के बाद हम इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे और उसको अच्छे से फ्राई करेंगे। साथ में डालेंगे हम इसमें कटा हुआ गाजर। पहले हम थोड़ा इसको मिक्स कर लेंगे और उसके बाद डाल देंगे इसमें कटा हुआ Cabbage. अब इन सब चीज़ों को 1 से 2 मिनट के लिए हम अच्छे से मिक्स करते रहेंगे और फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे। अब इस Stuffing में डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्राई करेंगे 1 से 2 मिनट के लिए। अब फिलिंग के कलर देने के लिए हम इसमें डाल देंगे Soya Sauce. 1 teaspoon Soya Sauce का यूज़ किया है मैंने, उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो हमारा Stuffing momo के लिए हो गया है रेडी। अब इसे साइड करके रख देंगे ठंडा होने के लिए। अब चलिए मोमो बनाते हैं। पहले एक आटे की गोली लेके उसको जितना पतला हो सके उसको बेल लेंगे। याद रखिए ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना, लेकिन पतला बनाना है आपको। अब हम इसमें 1 टीस्पून फिलिंग डालेंगे और इसे आप सील करेंगे। अब इसको सील करेंगे। सील करने का तरीका बहुत ही ईजी है। आप इसे साड़ी में प्लीट्स बनाते हैं तो एक साइड प्लीट्स बनाइए और दूसरे साइड को इससे जॉइन कर दीजिए। नेक्स्ट डिज़ाइन के लिए पहले हम एक आटे के गोली को अच्छे से बेल लेंगे और उसमें 1 टीस्पून फिर से हम फिलिंग डालेंगे। उसके बाद एक साइड को पलट कर दूसरे साइड में लगा देंगे, चिपका देंगे हम, और फिर खड़ा करके दोनों साइड को अच्छे से जोड़ देंगे। तो हमारा दूसरा मोमो डिज़ाइन भी रेडी हो गया है। इन दोनों में से जो भी डिज़ाइन अच्छा लगे आप वो यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों सेम ही टेस्ट करेंगे। अब मैंने एक सॉस पैन में करीब 2 cup पानी गर्म होने के लिए रख दिया था मीडियम फ्लेम पे। इसके ऊपर मैंने एक छेद रहने वाला बाउल डाला है, इसको अब मैंने अच्छे से ग्रीस कर दिया है और इसको मो-, इसके ऊपर मैं मोमो रख दूंगा और इसे करीब 20 मिनट के लिए लो फ्लेम पे स्टीम करने दे दूंगा। अब चटनी के लिए मैं 1 टेबल स्पून Refine oil को अच्छे से हीट कर लूँगा और उसके बाद इसमें डाल दूंगा 2 कटे हुए टमाटर, थोड़े से अदरक, थोड़ा सा लहसुन, थोड़ा कटा हुआ प्याज, 2 कटा हुआ प्याज यूज़ कर रहा हूँ मैं इधर, और लास्ट में 5 से 6 सूखी मिर्ची। अब इन सब चीज़ों को हम इसमें डाल देंगे और इसको 1 से 2 मिनट के लिए हम कुक करेंगे। अब इसमें डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक। यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून नमक का यूज़ किया है। उसके बाद इसमें डाल देंगे पानी ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। हमें इसे ढकने के पहले अच्छे से एक बार मिलाना होगा और फिर हम इसको कवर कर देंगे और कुक करेंगे करीब 10 से 15 मिनट के लिए।
हमारे चटनी के सारी Ingredients अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, देखिएगा। अब गैस ऑफ कर देंगे, उसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा हो जाने के बाद हम इसको मिक्सिंग जार में डाल के इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। तड़के के लिए हम एक सूखी मिर्ची में करीब दो टेबलस्पून refine oil डालेंगे और इसको फुल फ्लेम पे अच्छे से हीट करेंगे करीब एक से दो मिनट के लिए। हम इसको तब तक हीट करेंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता अच्छे से। हमारा तड़का हो गया है रेडी। अब उस पेस्ट को हम एक बाउल में, छोटे से बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और उसके बाद हम इसके ऊपर डाल देंगे अपना बनाया हुआ तड़का, जो कि बेसिकली तेल और एक सूखी मिर्ची है, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। हो गया है हमारा spicy, super spicy momo chutney ready. मैंने इस रेसिपी का वीडियो अलग से अपलोड किया है, आप चाहे तो आई बटन पे चेक कर सकते हैं। हमारे momos अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। अब चलते हैं इसे सर्व करने की ओर। हम मोमो को momo chutney के साथ जो इस वीडियो में बनाया था उसी के साथ ही हम सर्व कर रहे हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इससे हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। लास्ट में अगर आपको इसके Ingredients चाहिए तो आप इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं, वहाँ अच्छे से मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है क्या क्या Ingredients यूज़ किया है, कैसे कैसे स्टेप्स है। वीडियो के अंत में आ गए इसलिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।